स्वागत दोस्तों एक और वीडियो में, और ये वीडियो में आप देख सकते हैं कि आर्या कितनी खुश है। भैया आर्या के लिए एक ride on या फिर एक चलती फिरती potty chair आ गई है। आज इसी की unboxing का वीडियो हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो ऐसे कुछ बॉक्स में ये आई हुई है, और वह सबसे बड़ी बात ये है कि हमने इसको परचेज़ किया है Firstcry से, और ये बॉक्स में मेंशन है कि इस तरह की ride on chair भी है, और यहाँ पे फैब एंड फंकी कंपनी के है ये। बाकी भी है, इसको बॉक्स से बाहर निकाल लेते हैं। इंस्टॉलेशन इसकी बहुत सिंपल है और कोई भी दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। और इस ज़रा पन्नी में पैक्ड इसकी पोटी सीट को ज़रा ओपन कर लेते हैं, फिर दिखाता हूँ क्या कुछ इसके पार्ट्स हैं और इंस्टॉलेशन भी दिखाते हैं। तो ये जो पहिए हैं बेसिकली चार इसके पहिए आते हैं, और जो पहियों की क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी है। मैं ज़रा पास से आपको दिखा देता हूँ। इस तरीके के पहिए होते हैं जो भैया मुझे नहीं लगता कि बच्चे के वेट से कहीं भी टूटने वाले हैं। बच्चा चाहे कितना मर्जी दौड़ा के घूमता रहे इनको इधर से उधर, कोई भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है। ज़रा इनको टाइट कर देते हैं और मैं आपको एक बार पूरी इंस्टॉल करके दिखाता हूँ। तो जो चार पहिए जो हैं इनको कुछ इस तरीके से बस आपको प्रेस करना है सिंपली, कोई स्क्रू वगैरह ऐसी चीज़ें नहीं है, बस सिंपली प्रेस करके आपको इनको यूज़ करना स्टार्ट कर देना है। तो तीन पहिए लग चुके हैं, चौथा पहिया जो है वो भी इंस्टॉल कर देते हैं। और ये लो जी, ये भी पहिया इंस्टॉल हो गया है। अब एक छोटी सी मेहनत जो आपको करनी पड़ेगी ना, वो ये करनी पड़ेगी कि अपर साइड में ये जो हैंडल है ना, हैंडल बार जो है उसको एक स्क्रू की, वो स्क्रू जो है बेसिकली वो दिया हुआ है, प्लास्टिक का स्क्रू है, बस उसको टाइट करना होता है। वो टाइट किस तरीके से करना होता है वो भी मैं आपको ज़रा दिखाता हूँ। ऐसे नीचे की साइड इसमें पकड़ना है और इस स्क्रू को यहाँ पे बस टाइट कर देना है। और हाथ से जितना टाइट होता है ना उतना ही कर देने की मतलब ज़रूरत है, ज़्यादा कुछ इसमें दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि जो असेंबली है उसकी कुछ इस तरीके की है कि मतलब बच्चे के प्रेशर से इतना आसानी से नहीं हिलता है। और अब ज़रा मैं आपको दिखाता हूँ कि भैया किस तरीके का ये जो ढक्कन है, ये इनिशियली अगर आपको इसको ride on chair की तरह यूज़ करना है तो भैया आप इसको इस तरीके से यूज़ करेंगे, और बाकी इस ढक्कन को हटा के यहाँ पे ये छोटा सा जो है टब बेसिकली बकेट जो है ये इंस्टॉल कर देंगे इसमें। तो बच्चे को जो पोटी करनी होगी तो भैया बड़े आराम से घूमते फिरते पोटी कर लेगा। मीनवाइल सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ, अगर बच्चा first time इस पर बैठेगा तो आर्या का first time आप देख सकते हो खुशी का ठिकाना नहीं है। बस बात यह कि इनिशियली यहाँ पे आगे पैर रखने की जगह है तो थोड़े वहीं पैर रख ले तो बेटर है, क्योंकि नीचे अगर पैर रखेगी तो शायद साइड में अगर बच्चा जब अपने आप नहीं खिसका पाता है ना तो साइड में थोड़ा सा पैर फंसने का डर रहता है, क्योंकि बच्चा पैर जो है अंदर की साइड फोल्ड कर लेता है। तो आप बस अगर धक्के दे के इसको थोड़ा मतलब ride on की तरह यूज़ करवाना चाहें तो इनिशियली थोड़ा सा बस इस चीज़ का ध्यान रखें, अदरवाइज़ कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। बहुत ही सिंपल सा मतलब ये ride on है, बच्चे के पैर नीचे लगने लग जाते, क्योंकि जब बैठने लग जाता है उसी के बाद आप potty training जो है स्टार्ट करते हैं उसकी। तो मुझे नहीं लगता कोई प्रॉब्लम होने वाली है, बच्चा बड़ा खुशी खुशी इसको अपने आप जो है मूव कर लेगा, और एक बार मूव करना स्टार्ट कर देगा तो फिर तो बड़े आराम से वो इसको मतलब potty chair की तरह यूज़ हो ना हो, लेकिन एक ride on की तरह बड़े आराम से इसको यूज़ कर पाएगा। तो ये भैया 3 in 1 सीट है, सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। भैया परचेज़ करना तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है। Thank you दोस्तों वीडियो को देखने के लिए।